Hello friends, Radhe Radhe ji, जय श्री कृष्णा। देखिए फ्रेंड्स, आज Laddu Gopal जी के लिए हम इस प्यारी सी ड्रेस को बनाना सीखेंगे। और देखिए देखने में काफ़ी सुंदर है और हमने ये चार नंबर Laddu Gopal जी के लिए बनाई है। आप इसे ओल्ड साइज में बना सकते हो। ड्रेस बनाना शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाने के लिए हमने यहाँ पे चोली बना ली है और चोली बना के हमने घेरा भी कंप्लीट कर लिया है। चोली पर हमने आउटलाइन बना ली है और देखिए ये हमारे चार नंबर Laddu Gopal जी की है। और देखिए इस ड्रेस को आप ओल्ड साइज में बना सकते हो, जितनी भी बड़ी या छोटी आपको बनानी है। पहले आप उनके साइज की चोली बना लीजिए और घेरा पूरा हमें कंप्लीट कर लेना है। जितना बड़ा या छोटा हमें घेरा बनाना है उसी तरीके से हमें घेरा कंप्लीट कर लेना है। घेरा बनाने के लिए हमने फर्स्ट रो में सभी चैन में से दो दो बार डबल crochet बनाया है। सेकंड और थर्ड में हमने हर तीसरी चैन पे बनाया है। फोर्थ में हमने हर फोर्थ चैन पे, फिफ्थ में हमने हर फिफ्थ चैन पे दो बार डबल crochet बनाया है। अगर हमें आगे बढ़ाना है, सिक्स रो में हमें हर सिक्स चैन पे, सेवन में भी हमें हर सिक्स चैन पे बनाना है, एट में सेवन चैन पे, ऐसे ही हमें बढ़ाते जाना है घेरे को। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आगे हमें करना क्या होगा। अब देखिए, अब हमें वाइट कलर से बनाना है। हम इसको कहीं से भी शुरू कर सकते हैं और देखिए हमें यहाँ से शुरू करना है। पूरे में हमें कहीं से भी शुरू कर लेंगे हम। देखिए यहाँ से जो हमारा एक चोली का और इसका दोनों रो में से हमें एक एक फंदा उठाना है और इस तरीके से हमें यहाँ पे इसको जॉइंट कर लेना है। इस तरीके से हमें इसको पकड़ना है ऐसे। और देखिए one two three, three chain बनाएंगे और फिर हमें यहाँ पे डबल crochet बना लेना है ऐसे। फिर देखिए नेक्स्ट में से, नेक्स्ट में से बनाएंगे। सभी चैन में से हमें दो दो बार डबल crochet बनाना है, जैसा कि हम फर्स्ट रो बनाते हैं ऐसे। देखिए यहाँ पे भी ऐसे। वन टू, फिर नेक्स्ट में भी वन टू। देखिए इस तरीके से सभी डबल crochet के सेंटर में से हमें टू टू टाइम्स बनाना है। फिर देखिए नेक्स्ट में भी वन टू, ऐसे हमें इसको फोल्ड करना है इस तरीके से। फिर नेक्स्ट में से भी ऐसे ही बनाएंगे वन और टू, फिर नेक्स्ट में से वन टू। देखिए इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही बनाते हुए हमने ये रो कंप्लीट कर लिया है। अब इसको हमें यहाँ से स्लिप स्टिच से जॉइंट कर लेना है ऐसे। देखिए फ्रेंड्स, अब आगे हमें करना क्या होगा इस तरीके से। देखिए अब हमें यहीं से ऐसे one two three, three chain बनाएंगे और इसी में से हमें डबल क्रोशिया बनाना है। थ्री की चैन को भी काउंट करना है, वन टू, ये यहाँ पे हमारे टू डबल क्रोशिया काउंट होंगे। फिर देखिए हम यहाँ पे वन चैन बनाएंगे और फिर इसी में से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और देखिए टू। अब देखिए फिर हमें यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे थ्री चैन बनानी है और थ्री चैन बनाने के बाद फिर one two three, three chain को स्किप करेंगे और देखिए यहाँ से फोर्थ चैन में से हमें डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए ऐसे one two, two double crochet बनाने के बाद फिर हम यहाँ पे एक वन चैन लेंगे और फिर इसी में से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू। देखिए इस तरीके से। अब देखिए फिर हम one two three, three chain बनाएंगे। थ्री चैन बनाने के बाद देखिए one two three, three chain को स्किप करेंगे, फोर्थ चैन में से बनाएंगे ऐसे वन टू इस तरीके से। फिर वन चैन लेंगे, फिर इसी में से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और देखिए टू, फिर one two three, three chain बनाएंगे। देखिए इस तरीके से। फिर हमें थ्री चैन को स्किप करना है, वन टू थ्री और देखिए फोर्थ, फोर्थ चैन में से हमें बनाना है ऐसे। वन टू, फिर वन चैन लेंगे, फिर इसी में से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और देखिए टू, फिर थ्री चैन बनाएंगे। इसी तरीके से हमें पूरा राउंड कंप्लीट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, ये रो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए one two three, three chain बनाएंगे और देखिए यहाँ से हमें इसको जॉइंट कर लेना है ऐसे। अब देखिए अब हम इसके सेंटर में आ जाएंगे ऐसे और देखिए फिर one two three, three chain बनानी है। थ्री चैन बनाने के बाद हमें यहाँ पे फिर से देखिए ऐसे वन और टू, अब के हमें यहाँ पे थ्री डबल क्रोशिया बनाना है। फिर वन, वन चैन बनाएंगे, टू, थ्री डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम यहाँ पे टू चैन बनाएंगे और फिर इधर से भी हमें इसी चैन में से वन टू और देखिए थ्री, थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए one two three four, four chain बनानी है अब के बार हमें। और देखिए फिर इसमें से थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे नेक्स्ट में से वन टू और देखिए थ्री, फिर वन टू, टू चैन बनानी है, फिर थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू और देखिए थ्री ऐसे। अब देखिए फिर से हमें यहाँ पे one two three four, four chain बनानी है। फोर चैन बनाने के बाद फिर हमें यहाँ पे थ्री डबल क्रोशिया बनाना है, वन टू और देखिए थ्री, फिर वन टू, टू चैन बनाएंगे सेंटर में और देखिए फिर वन टू और देखिए थ्री ऐसे, फिर one two three four chain बनाएंगे। फिर नेक्स्ट में भी ऐसे ही करना है। इसी तरीके से हमें अपना सेकंड रो भी कंप्लीट कर लेना है इस डिज़ाइन का। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इस सेकंड रो भी कंप्लीट कर लिया है और देखिए कुछ इस तरीके से आएगी हमारी ड्रेस। अब देखिए हमने यहाँ पे फोर चैन बना ली है। अब हमें इसको यहाँ से जॉइंट कर लेना है ऐसे। अब देखिए यहाँ पे हमें स्लिप स्टिच करना है ऐसे और फिर से हम इसके सेंटर में आ जाएंगे ऐसे। फिर देखिए one two three, three chain बनाएंगे। थ्री चैन बनाने के बाद फिर हमें वन टू और थ्री ऐसे फोर, फोर डबल क्रोशिया बनाएंगे। One two three, three chain बनानी है। थ्री चैन बनाने के बाद फिर से हमें इसी में से फोर डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए वन टू थ्री और देखिए फोर, फिर one two three four five, ऐसे फाइव चैन बनाएंगे। और फाइव चैन बनाने के बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट में से फिर से हमें फोर फोर डबल crochet बनाना है। वन टू थ्री फोर, फिर थ्री। देखिए यहाँ पे हम one two three three chain बना लेंगे। थ्री चैन बनाने के बाद फिर हम यहाँ पे फोर डबल crochet बनाएंगे। वन टू थ्री और देखिए फोर, फिर one two three four five chain बनाएंगे। इसी तरीके से हमें रो कंप्लीट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स ये रो भी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है और देखिए लास्ट में आ गए हम। अब देखिए हमने यहाँ पे फाइव चैन बना ली है। फाइव चैन बनाने के बाद हमें यहाँ पे इस थर्ड चैन में से इसको ऐसे स्लिप स्टिच से जॉइंट कर लेना है। ऐसे धागे को हमें यहीं पे कट कर देना है और देखिए कुछ इस तरीके से। अब देखिए इस कलर के धागे से बनाना है, इसको हमने कट नहीं किया था। देखिए फ्रेंड्स इस कलर के धागे को हमने कट कर दिया है। अब देखिए इस कलर के धागे को हमने कट नहीं किया था, यहीं से हमें इसको शुरू करना है। देखिए यहाँ से ऐसे हमें इसको देखिए इस तरीके से ऐसे जॉइंट कर लेना है। ऐसे देखिए सिंगल crochet बनाएंगे, फिर इसमें भी बनाएंगे। यहाँ पे हमारे थ्री सिंगल crochet हो जाएंगे। अब देखिए अब हमें यहाँ पे इस होल में से देखिए ऐसे, और देखिए यहाँ पे one two three three chain को स्किप करना है। फोर्थ में से देखिए इसको यहाँ पे जॉइंट करेंगे हम ऐसे, one two three four, four double crochet बनाएंगे, फिर वन टू थ्री चैन बनाएंगे। और देखिए थ्री चैन बनाने के बाद फिर हमें इसको सिंगल crochet बनाना है ऐसे। अब देखिए फ्रेंड्स फिर से हमें इसी में से फाइव डबल crochet बनाना है। से one two थ्री फोर और देखिए फाइव। फिर हमें इसको देखिए यहाँ पे one two three three chain को स्किप करेंगे, फोर्थ में से सिंगल crochet से जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से। धागे को भी अंदर ही जॉइंट करना है ऐसे ऐसे। देखिए जैसा हमने इसमें बनाया था थ्री थ्री चैन पे हमें एक एक सिंगल crochet बनाना है। फिर देखिए फिर सेंटर में जाएंगे, फिर वन टू थ्री चैन को स्किप करेंगे और फोर्थ में से देखिए वन टू थ्री ऐसे फोर्थ में से इस तरीके से डबल crochet बनाना है। वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव, फिर वन टू थ्री ऐसे थ्री चैन बनाएंगे। थ्री चैन बनाने के बाद फिर हमें इसको ऐसे सिंगल crochet बनाना है। फिर इसी में से देखिए फाइव डबल crochet बनाना है ऐसे, वन टू थ्री फोर फाइव, देखिए ऐसे। अब देखिए वन टू थ्री चैन को स्किप करेंगे और फोर्थ में से यहाँ से ऐसे सिंगल crochet बनाएंगे ऐसे, वन टू और देखिए थ्री ऐसे। देखिए फ्रेंड्स ऐसे ही बनाते हुए पूरा राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। तो हम कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है, सभी लीफ हमने बना ली है और देखिए हम लास्ट में आ गए। देखिए लास्ट में हमने यहाँ पे फाइव डबल crochet बना लिया है। अब हमें इसको देखिए यहाँ से जॉइंट कर लेना है जहाँ से हमने इसको शुरू किया था ऐसे। देखिए धागे को हमें यहीं पे कट कर देना है और अंदर ही हम ऐड कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स धागे को हमने कट कर दिया है और अंदर ही ऐड कर दिया है। और देखिए हमारे laddu gopal जी की ड्रेस बनके तैयार हो गई और देखिए देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। और आप इसे अपने अनुसार किसी भी कलर कॉम्बिनेशन में बना सकती हो, सभी कलर में बहुत ही प्रिटी लगेगी। Thank you.